आज हम लाइबरेट के माद्यम से आप सबसे जुड़ने वाले हैं और डिस्कुस करेंगे के सेक्शुल प्रॉब्लम्स क्या है क्यों होती है और कैसे उनको हम टेकल कर सकते हैं कैसे उनको हम ठीक कर सकते हैं आजकल बहुत यंग पेशंट्स हमारे पास आने लगे हैं जैसे कि 15 साल के लड़के लड़कियां या 18 साल के लड़के लड़कियां जिनको नहीं होनी चाहिए इस एज में यह प्रॉब्लम्स वह होने के रीजन्स क्या हैं उसके बारे में आज भी हम वह भी डिस्कुस करेंग क्योंकि हर को ही बताता है कि यह प्रॉब्लमं क्यूं हुई है क्या उसका मतलब है हम उन सब चीजह के बारे में डिसकुस नहीं करेंगे हैं और उसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाएं या जैसे कैसे बचा जाए उसके भर में बात करेंगे जैसे की specially आज मेरा मोटिव यही है कि मैं चोटे बच्छे जो है जो यंग है जो टीनेच में हैं उननके लिए satu कारेंगे कि उनको sex education मिलनी चाहिए जब तक कि उनको sex education नहीं मिलेगी उनको मालूम ही नहीं चलेगा कि वो क्या कर रहे हैं अपनी लाइब के साथ और जो चीज़ें उनको वाइड करनी चाहिए वो नहीं कर पाते हैं इसकी काफी सारी रीजन्स हो सकती है जैसे कि पेरेंट्स का बच्चों के साथ बात ना करना या उनके स्कूल में, कॉलेजिस में ये सब एजुकेशन ना होना तो इसी वज़ा से हम कहीं न कहीं लैक कर जाते हैं तो काफी पेशेंट्स मैंने देखे कि हमारे पास आ रहे हैं और टीनेज में आ रहे हैं तो मैंने सोचा कि इसके उपर हम वीडियो बनाते हैं ताकि उनको थोड़ा नॉलेज मिल पाएं उनको क्या चीज करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिये जैसे कि हमारा एक्सेस हो गया है फोन के उपर स्मार्टफोन के उपर हम लोग वीडियोस देखते हैं पॉन देखते हैं और अपने फ्रेंड से बात करके उसको डिस्कुस करके और ज्यादा उन सब चीजों में इंडल जोते हैं जो कि नहीं ठीक है मतलब आप छोटी एज है और इन सब चीजों में आप इंडल जोंगे आप अपने स्पर्म को डेमेज करेंगे मास्टोबेट करके छोटी एज में जो कि आगे चलके इन फ्यूचर आपको प्रॉब्लम करेगा अभी तो हमें अच्छा फील होगा वो सब ची हेल्दी डाइट रखिए अपनी और मास्टूबेशन से बचिए और पॉन मत देखिए यही हमारा सजेशन रहेगा इस सब चीजों के लिए इसकी फर्दर नॉलेज गेन करने के लिए आप मेरे क्लेनिक पे जो तिलक नगर में और मोती नगर में है दोनों ब्रांचिस हैं औ कि आप अपनी पूरी प्रॉपर प्रॉब्लम का सोलूशन करवा पाएं